Hello viewers, आज हम करेंगे NCRT class 10 exercise 13.1 question number 3 question number 3 क्या बोल रहा है? A toy is in form of a cone of radius 3.5 cm mounted on a hemisphere of same radius the total height of the toy is 15.5 cm find the total surface area of the toy आप figure में देख रहे हैं एक toy है जो cone shape में है और एक hemisphere shape के उपर रखा हुआ है जिसका radius है 3.5 cm और cone का radius और hemisphere का radius सेम है और total height of the cone toy is equal to 15.5 cm दिया हुआ है तो सबसे पहले हाईट of cone निकाल लेते तो total height से अगर हम ये radius 3.5 ये height अगर मैनस कर दें क्योंकि radius of hemisphere दिया है 3.5 cm तो ये मैनस कर दें तो height of the cone मिल जाएगा तो 15.5 minus 3.5 is equal to 12 cm ये height of cone निकल गया उसके बाद हमको निकालना है slant height तो slant height of the cone is equal to root over of h square plus r square तो यहाँ पे edge था 12 ये हमने 12 लिख दिया और radius था यहाँ पर 3.5 तो 3.5 हमने बैठा दिया तो 12 square is equal to 144 और 3.5 square is equal to 12.25 अब इन दोनों को add करने पर मेरा आया 156.25 अगर इसका square root निकालें तो कैसे निकालें तो देखिए 156.25 का square root हम निकाल रहें तो सबसे पहले इसको pair में कर देते हम ये pair में आ गिया तो बच्चा यहाँ पर 1 तो 1 1 जा 1 हमने 1 लिया था यहाँ पर 1 बैठा दिये तो यहाँ पर A add करते हैं तो 1 plus 1 क्या होगा 2 और A cancel हो जाएगा 1 minus 1 cancel अब ये pair में है 5 6 ये पूरा pair यहाँ पर उतरेगा तो 2 के साथ क्या multiply करेंगे मैं 56 आएगा या उससे कम आएगा तो दीखिए हम 2 के साथ 2 2 multiply करते हैं क्योंकि जो भी हम number लेंगे वो 2 बार लेना पड़ेगा अगर 2 लेते हैं तो 2 यहाँ भी 2 यहाँ भी अगर 3 लेते हैं तो 3 यहाँ भी 3 यहाँ भी तो हमने 2 लिया, क्योंकि 3 लेंगे तो यह ज्यादा हो जाएगा, इसलिए हमने 2 लिया तो 2 तू जा 4, 2 तू जा 4, यह 4 है हमने 2 लिया था, यहाँ पी इसलिए हमने 2 बैठा दिया तो 6-4 is equal to 2, और 5-4 is equal to 1 यह point है, यह point उपर चला जाएगा, और 25 नीचे आएगा यह add होगा, 2 plus 2, it becomes 4, और यह 2 रगिया तो बच्चा मैं 24 यहाँ पे मिला, तो 24 के साथ हम क्या multiply करेंगे मेरा 1, 2, 2, 5 आएगा, यह उससे कम आएगा तो देखे हम 5 यहाँ पे 5, 5 multiply करें, लिखरें तो जैसे मनें बताया था कि मैं जो भी number लोंगा तो वो अगर 5 लेता हो तो 5, 5 लेना पड़ेगा, अगर 4 लेता हो तो 4, 4 लेना पड़ेगा तो वो same number उपर नीचे लेना पड़ता है तो मने 5 लिया, तो 5 से multiply करेंगे तो क्या होगा 5, 5 यह 25, 2, 5, 4, 20, 21, 22, 2 आया, carry 2, 5, 2, 10, 11, 12 तो मने यह 2, 4, 5 को 5 से multiply किया, तो 1, 2, 2, 5 आया, it cancel तो मने 5 लिया था, यहां पर यह 5 लिखूंगा और यह 5 प्लस 5, 10, 4 प्लस 1, 5 और 250 मुझे यह number चाहिए, 12.5, तो square root 156.25 का क्या आया is equal to, is equal to 12.5 cm, यह वाला value हो, अब total surface area of toy, total surface area of toy क्या होगा, is equal to surface area of cone plus sphere, surface area यह cone का और sphere का, तो surface area of the cone फॉर्मना है, तो pi r l plus 2 pi r square, तो pi r अगर common लिये तो क्या होगा, l plus 2 r, तो pi के value हमने बैठाया 22 by 7, r का value है 3.5, और l हमने निकाला था 12.5, 12.5 बैठाया, plus plus 2 into r, 2 into r का value 3.5, अब देखे 7, यह कैंसी दोगा 75 to 35, तो 12.5 plus 3.5 into 2 is equal to 7, तो that's equal to 11 into 12.5 plus 7 is equal to 19.5, तो 11 into 19.5 is equal to, तो 11.95 से, sorry 11 into 19.5 अब multiply करेंगे तो आएगा 21.545 cm2, तो total surface area of the toy is equal to 21.45 cm2, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो लाइक किजे, चैनल सब्सक्राइब किजिए, thanks for watching.